हम जो डिस्कस कर रहे हैं वो है how does ecosystem work. इससे पहले हमने जो है वो बिल्कुल स्नो कवर्ड जो है वो माउंटेन पीक्स देखी हैं। अब जो है वो वही चीज़ है, वही इको जोन है, हमने उसको नाम दे दिया है barren highland ecosystem in Pakistan. अब ये Barren Highland Ecosystem जो है कहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं, कहाँ तक जा रहे हैं। बैरन का मतलब बिल्कुल बंजर, जहाँ पे ज़िंदगी हमें जो है वो बहुत कम नज़र आएगी। तो पाकिस्तान में जो नॉर्थ वेस्टर्न माउंटेन्स हैं और जो अबव जो है वो 5000 रेंज के हैं, वो सारी परमानेंटली स्नो कवर्ड जोन है। वहाँ पे मई और से सितंबर तक जो टेम्परेचर है वो वेरी कर सकता है 4 टू 5 डिग्री सेल्सियस तक, लेकिन जो है वो 6000 से जैसे ही हम बुलंदी की तरफ जाते हैं तो वहाँ ऑल the year जो टेम्परेचर है वो 0 डिग्री सेल्सियस रहता है। अब इस जो 6000 से ऊपर जो है जहाँ पे हमें एक ज़िंदगी की कहीं पहली चीज़ नज़र आती है उसे हम जो है वो इयोलाइन जोन कहते हैं। ये एक्सटेंड करता है अप टू 6700 मीटर तक। अब यहाँ जो है वो लाइफ बहुत शॉर्ट है, सिर्फ जो है अबाउट 60 टू 90 डेज़ की। अब इतनी जो है वो शॉर्ट टाइम के अंदर ज़िंदगी का आगाज़ होना और उसके बाद जो है वो बायोमास की प्रोडक्शन और उसके बाद उस एनर्जी फ्लो का जो है वो आगे जाना, वो हम जो है वो कैसे देख सकते हैं। ये पहाड़ी सिलसिले जो कि बिल्कुल स्नो कवर्ड हैं, जहाँ पे कुछ भी नहीं है, तो वहाँ पे जो है रहने वाले अगर कोई परिंदे हैं, कोई जानवर हैं, तो वो फिर अपना फूड जो है वो कैसे लेते हैं, क्योंकि इर्द गिर्द का जितना एनवायरनमेंट है वो उसके लिए अडॉप्टेड है, तभी वो वहाँ पर ज़िंदा हैं। यहाँ पे हम एक एग्जांपल जो है वो देखेंगे कि फूड चेन जो है वो इओलेन जोन के अंदर जो है वो कैसे है, यानी कि 6700 मीटर की बुलंदी के ऊपर जो कि स्नो कवर्ड एरिया है, जहाँ पे टेम्परेचर जो है वो मई से सितंबर के दरमियान सिर्फ 60 टू 90 डेज जो है वो 4 टू 5 डिग्री सेल्सियस जो है वो होगा, तो वहाँ पे कौन-कौन से जो है वो एनिमल्स हो सकते हैं। अब यहाँ पर जो है वो जो सोर्स ऑफ फूड है वो बेसिकली जो है वो पॉलन्स हैं, प्लांट फ्रेगमेंट्स हैं, डेड कोई इंसेक्ट्स हैं, टाइनी माइट्स हैं, स्पाइडर्स वगैरह आ गई हैं, डिप्टीरन इंसेक्ट्स, डिप्टी डिप्टीरा जो ऑर्डर है उसके अंदर मॉस्किटोज आ जाते हैं, डिफरेंट किस्म की फ्लाइज आ जाती हैं। ये जो है वो डेड जो है वो हुए हुए जो है इंसेक्ट्स, ये कहाँ से आते हैं? दर हकीकत नीचे से उठने वाली जो जो पहाड़ी सिलसिले हैं उसमें हमेशा जो है जैसे तूफ़ान बादो बारां चलता रहता है, वहाँ जो है वो हवाएं चलती रहती हैं, तो नीचे जो होता है।
जो इकोजोन होता है वहाँ से जो हवाएं आती हैं वो अपने साथ बहुत सारी इस किस्म की चीज़ें लेकर ऊपर की तरफ जो है वो बढ़ती हैं। अब ये चीज़ें ऊपर जो है जहाँ जहाँ कहीं पर उनको जगह मिलती है वो वहाँ वहाँ पर जो है वो सेटल डाउन हो जाती हैं। तो इनमें ये तमाम चीज़ें जो हैं वो कोई प्लांट मटीरियल है, कोई जो है वो पोलन है या प्लांट फ्रेगमेंट्स हैं या टाइनी डेड जो है वो इंसेक्ट्स वगैरह हैं, ये वहाँ पर आ जाएंगे। अब वहाँ पे जो रहने वाले परिंदे हैं उनमें से जो इम्पॉर्टेंट है जिसमें जो है वो स्नो पार्ट्रिज है। इसका मतलब है कि उसकी फ़र जो है वो या उसके जो फैदर्स हैं वो उसको वहाँ पे गर्म रखते हैं, तभी वो वहाँ पे ज़िंदा जो है वो रहता है। अब इसके अलावा जो है ये रेड बिल कफ हैं और ये जो है वो येलो बिल जो है वो कफ्स हैं, ये दोनों परिंदे हैं। ये जो है ये इन जो छोटे छोटे इंसेक्ट्स वगैरह होते हैं ये इनके ऊपर फीड करते हैं। दर हकीकत ये जब हमें पहाड़ों के ऊपर जो बिल्कुल सफ़ेद से हैं वहाँ पे ये आपको उड़ते हुए जो है वो नज़र आते हैं। सम टाइम जो है वो दो दो तीन तीन चार चार घंटे जो है उड़ते रहते हैं। तो वो मॉर्निंग से अपनी फ़्लाइट स्टार्ट करते हैं, सनसेट तक जो है ये उड़ते रहते हैं। और उस दौरान जो है ये कहीं पर कभी किसी रॉक के ऊपर जो है वो थोड़ी देर के लिए जो है वो बैठ के रेस्ट किया और फिर दोबारा जो है वो उड़ना शुरू किया। जो है ये मुख्तलिफ जो टाइनी से जो क्रिएचर्स हैं या इंसेक्ट्स वगैरह ये इनकी खुराक है। इनमें जो है वो मोस्टली जो है इन्होंने स्पाइडर्स जो हैं वो जो डेड स्पाइडर्स होती हैं उनको जो है वो इन्होंने खाया होता है। एक गौर करने की बात है कि अमूमन ये वाले जो इस तरह के जो सर्द इलाकों में रहने वाले परिंदे हैं दर हकीकत वो प्रोटीनियस फूड जो है वो लेते हैं ताकि जो प्रोटीन है वो उनकी बॉडी को जो है वो वार्म अप रख सके। तो ये जो इस तरह का मटेरियल है ये कहीं रॉक्स के ऊपर, कहीं सरफेस ऑफ द रॉक जहाँ थोड़ा सा प्लेन है, कहीं जो है वो डिप्रेशन है रॉक के ऊपर, ये वहाँ पे सेटल हो जाएंगे। और वहाँ पर जब ये जो परिंदे हैं जब आके बैठेंगे जो कि सारा दिन उड़ रहे थे और देख रहे थे कि उनका शिकार उनको कहाँ पर मिल जाए, तो ये वो उसको जो है वो खाते हैं। इसके अलावा इसका मतलब है कि ये ये वो जो फूड आइटम्स हैं ये वहाँ पे उस स्नो क्रो को, स्नो पार्ट्रिज को और ये रेड बिल जो कफ्स हैं और ये जो येलो बिल कफ्स हैं इनको जो है वो अट्रैक्ट करते हैं कि यहाँ पे जो है वो फीड अवेलेबल है। लेकिन ये जो जो रेड बिल जो येलो बिल कफ्स हैं ये जो है वो तकरीबन 1500 मीटर तक जो है वो जा सकते हैं अपनी फूड को ढूंढने के लिए, यानी कि ये ऊपर से भी उड़ेंगे बहुत बुलंदी तक और उसके बाद अपनी फूड को ढूंढने के लिए नीचे भी जाएंगे। तो ये बर्ड्स जो हैं वो इस तरह अपना गुजारा करेंगे। यकीनन वहाँ पे जो है वो स्नो पिजन पाया जाता है जो कि बिल्कुल जो है वो किसी रॉक की जो एज होती है, प्रोजेक्शन सी होती है, उसके अंदर अपना जो है वो घोंसला बनाता है, वहाँ पे अंडे देता है। और फिर जो है वो उसका घोंसले के मटेरियल कहाँ से आएगा? बहुत सारे फैदर्स जो हैं वो हैं, बहुत सारे जो इंसेक्ट्स के विंग्स वगैरह हैं वो उसको इकट्ठा करके, बहुत सारे और जो प्लांट मटेरियल वहाँ पे पहुँचा है किसी तरह से वो उस हवाओं के थ्रू जो ऊपर की तरफ आ रही हैं, तो वो उन सबको इकट्ठा करके उसके बाद ब्लड जो बर्ड का सलाइवा है, जो थूक है, उसके साथ उसको ग्लू करके और वो जो न, न, अपना नेस्ट है उसको स्टिकी सा नेस्ट जो है वो बनाएगा और जो है वो वहाँ पर अंडे देगा और फिर उसके बाद जो है उसकी जो है वो नस्ल आगे चलेगी। लेकिन इस दौरान जो है वो अपनी फीड भी करेगा अपनी जो नेस्लिंग्स हैं जो वहाँ पे उसने अंडे दिए और छोटे छोटे से उनके बच्चे निकल आए, तो वो यही स्पाइडर्स और इस किस्म की जो माइट्स वगैरह या इस किस्म के जो इंसेक्ट्स वगैरह हैं वो ढूंढ ढूंढ के ला कर जो है वो उनको देगा। ये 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 बर्ड्स हैं। अब बर्ड्स के अलावा वहाँ पे जो है लार्जर एनिमल्स भी हैं। लार्जर एनिमल्स के अंदर जो है वो हिमालयन आईबेक्स है। हिमालयन आईबेक्स जो है वो जहाँ पर जब ये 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 मटेरियल जो है वहाँ पे पाया जाता है और ये जो प्लांट मटेरियल और इस किस्म की तमाम चीज़ें हैं, जब ये इनकी ज़रा जो है डेपोजिशन ज़्यादा हो जाए, डीपर लेयर में हो जाए, तो वो ऑटोमेटिकली जो है वो वहाँ पे एक मॉइस्चर भी साथ मौजूद है, लिहाजा ग्रासेस जो हैं वो बहुत छोटी छोटी पैचेस की फॉर्म में ग्रीन जो है वो वहाँ पर उग जाती हैं। तो ये जो हिमालयन आईबेक्स है वो उन ग्रासेस को खाकर अपना गुजारा करता है। ये एक लार्जर जो है वो हर्बीवोर एनिमल है, लेकिन इनका नंबर जो है वो कम होगा और ये जो है वो एक्टिविटी सिर्फ सिक्सटी टू नाइन्टी डेज़ के दौरान जो है वो होगी। अब ये जो हिमालयन आईबेक्स है ये एक जो है वो लार्जर हर्बीवोर है। अब अगर गौर से देखा जाए तो यहाँ पे परिंदे भी हैं, यहाँ पर हमें जो है वो एक मैमल भी जो है जो कि हर्बीवोर इन नेचर है वो भी मिला है। तो इनको जो है इनकी पॉपुलेशन को चेक करने के लिए, क्योंकि इकोसिस्टम क्या है वो हमेशा बैलेंस जो है वो चीज़ों को रखता है, नेचर जो है वो बैलेंस की तरफ जाती है, लॉ ऑफ नेचर है कि उसने बैलेंस रखना है, एक पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा ना हो और जो है वो दूसरी पॉपुलेशन बहुत कम ना हो जाए, तो उनको एक लिमिटेड जो सोर्स है फूड का वो वहाँ पर अवेलेबल है। तो इनकी पॉपुलेशन जो है वो चेक एंड बैलेंस इस तरह जो है उनके फूड रिसोर्सेज जो हैं वो वहाँ में लिमिटेड हो जाते हैं, तो उनको जो है nature automatically check and balance के ऊपर ले आती है। अब यहाँ पर अगर हिमालयन आईबेक्स है तो इसको खाने के लिए, इसकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए जो है वो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे स्नो लेपर्ड होगा जो कि कार्निवोर इन नेचर है। अब स्नो लेपर्ड जो है उसके लिए एक जो है वो बकरा दो चार दिनों के लिए काफ़ी होगा, एक से ज़्यादा बकरे का शिकार करेगा, नेक्स्ट जो है वो उसके लिए ज़रूरी होगा। तो ज़रा देखें जैसे जैसे जो है वो फूड चेन में जो कंज्यूमर्स हैं, जो प्राइमरी कंज्यूमर्स हैं, अगर उनका जो साइज़ है, बॉडी साइज़ है वो लार्ज हो जाए तो उसका जो प्रीडेटर है उस वो वहाँ पे नंबर में भी कम हो जाएगा और जो है उसका जो जो क्वांटिटी ऑफ फूड है जो उसने टेकअप करनी है वो भी जो है एट वन टाइम वो ज़्यादा होगी। तो इस तरह एनर्जी जो है वो ग्रासेस से जो है वो हिमालयन आइबेक्स और हिमालयन आइबेक्स से जो है वो स्नो जो लेपर्ड है वो वहाँ तक पहुँच गए। एनर्जी फ्लो भी हुआ है और जो है वो बायोमास प्रोडक्शन भी है in the form of patchy grasses. और इसी तरह ये जो बर्ड्स हैं ये अपना जो है वो खा रहे हैं, फूड खा रहे हैं। अब इनके लिए जो लिमिटेशन है अगेन जो फूड सोर्सेज हैं वो लिमिटेड हो जाएंगे। अगर कोई वेदर क्लाउडी है तो हवाएं जो है इतनी ज़्यादा नहीं चलेंगी। समटाइम्स जो है अगर स्नो पिजन ने वहाँ पर जो है वो एग्स दिए हुए हैं और वो बहुत नीचे तक जो है वो अपने जो है वो जो नेस्टलिंग्स हैं उनके लिए फूड लेने के लिए नीचे तक आता है, लेकिन जो है वो बहुत ज़्यादा नीचे भी नहीं आ सकता, वो उस जो है नेस्ट को जो है ओपन भी नहीं छोड़ सकता। तो समटाइम बग़ैर जो है वो किसी चीज़ के बिकॉज ऑफ हंगर जो है वो जो वो स्पीशी है या वो जो इंडिविजुअल हैं या वो बर्ड्स जो हैं वहाँ पे ख़त्म हो जाएंगे। तो nature automatically by one way और द अदर वे जो है वो पॉपुलेशन को कंट्रोल रखती है ताकि इकोसिस्टम के अंदर एक बैलेंस, एक तवाज़ुन बरकरार रखे, उसके अंदर कोई भी चीज़ एक हद से जो है वो ना बढ़ जाए।